गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं महेंद्र विक्रम सिंह आप सभी का 30 अगस्त की current affairs में स्वागत करता हूं। तो बढ़ते हैं current affairs की ओर। पहला क्वेश्चन लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? Option A Mikhail Kalashnikov, B Marieke Lucas Rijneveld, C Arnold Spielberg, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर बी सही है, मारिके लुकास रिजनेवेल्ट को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है। यह प्रत्येक वर्ष ब्रिटेन द्वारा प्रदान किया जाता है। किसके द्वारा? तो यह प्रत्येक वर्ष ब्रिटेन सरकार द्वारा पुरस्कार प्रदान किया जाता है। मारिके लुकास कहाँ की रहने वाली हैं? ये नीदरलैंड की रहने वाली हैं और सबसे कम उम्र में बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाली भी हैं। उनतीस वर्ष की हैं ये। इनका उपन्यास the discomfort of evening है। कौन सा उपन्यास है? तो the discomfort of evening इनका प्रसिद्ध उपन्यास है। तो याद रखिएगा, यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष ब्रिटेन सरकार द्वारा दिया जाता है। इस वर्ष किसे मिला है? तो नीदरलैंड की लेखिका को दिया गया है और यह पुरस्कार पाने वाली यह सबसे कम उम्र की महिला हैं। इनका जो उपन्यास था the discomfort of evening उपन्यास है, जिसके लिए इन्हें चुना गया है। अंग्रेजी उपन्यास के लिए या अनुवाद के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है, आप इसे याद रखिएगा, इसका अनुवाद किया गया था। अगला प्रश्न लेते हैं, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक ईपीआई एक्सपोर्ट सूचकांक 2020 में सर्वश्रेष्ठ स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? किस राज्य को प्राप्त हुआ है? A Gujarat, B Rajasthan, C Maharashtra, D Tamil Nadu. तो ये गुजरात को स्थान मिला है। नीति आयोग द्वारा जो सूचकांक जारी किया गया था इसमें गुजरात को सबसे पहला स्थान दिया गया है। किस मामले में? तो निर्यात तैयारी सूचकांक, किसी भी वस्तु का निर्यात करने के लिए। नीति आयोग की बात करें तो नीति आयोग योजना आयोग के स्थान पर आया था। कब आया? तो 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग अस्तित्व में आया था, तब से ये कार्य कर रहा है। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। और वर्तमान उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं। कौन है? राजीव कुमार इसके वर्तमान उपाध्यक्ष हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो है सीईओ, तो वर्तमान समय में इसके सीईओ कौन है? तो अमिताभ कांत इसके सीईओ हैं। कौन है? अमिताभ कांत इसके वर्तमान समय में सीईओ है। तो इसको आप याद रखिएगा, पहला स्थान गुजरात को मिला है, नंबर एक पर गुजरात, नंबर दो पर आपका महाराष्ट्र था, नंबर तीन पर तमिलनाडु और नंबर चार पर राजस्थान आपका था। तो ये गुजरात भी आपका, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु ये सब कैसे हैं? ये समुद्र तटीय क्षेत्र हैं, जबकि राजस्थान स्थल रुद्र क्षेत्र है। आप ये भी याद रखिएगा कि नंबर एक पर गुजरात, नंबर दो महाराष्ट्र, नंबर तीन तमिलनाडु और नंबर चार पर राजस्थान था। तो नीति आयोग की स्थापना कब हुई? एक जनवरी 2015 को हुई। ये किसके स्थान पर आया था? तो ये योजना आयोग का इसने स्थान लिया था। वर्तमान समय में इसके उपाध्यक्ष कौन है? तो राजीव कुमार है, जबकि अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। और सीईओ कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अमिताभ कांत इसके सीईओ हैं। तो सीईओ का नाम याद रखिएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, मुद्रा योजना के तहत महिला लाभार्थियों में प्रथम राज्य कौन सा रहा है? हाल ही में एक सर्वे जारी हुआ जिसमें ये पता चला है कि जो मुद्रा योजना थी, M U D R A Mudra Yojana, micro unit and development refinance agency, फिर से नाम सुनिए, micro unit and development refinance agency नामक योजना भारत सरकार ने 28 अप्रैल 28 अप्रैल 2015 को शुरू किया था। कब शुरू किया? तो 28 अप्रैल 2015 को ये योजना शुरू की गई थी, जिसमें पहला स्थान तमिलनाडु को प्राप्त हुआ है। किसे प्राप्त हुआ है? तो पहला स्थान इसमें तमिलनाडु राज्य को प्राप्त हुआ है, जबकि दूसरे स्थान पर पश्चिम बंगाल था। कौन था? पश्चिम बंगाल दूसरे स्थान पर था। इस योजना की तीन स्लैब हैं। पहली स्लैब है शिशु योजना, जिसमें पचास हजार तक का लोन लिया जा सकता है। दूसरा इसका स्लैब है किशोर, जिसमें पाँच लाख तक रुपए का लोन मिल सकता है। और तीसरा है तरुण योजना, जिसमें एक करोड़ रुपए तक की सहायता राशि दी जाती है। इस समय केंद्रीय वित्त मंत्री कौन है? तो निर्मला सीतारमन है, जिन्होंने इसकी जानकारी दी। तो याद रखिएगा, मुद्रा योजना के तहत सर्वाधिक लाभार्थी किस राज्य के हैं? महिला लाभार्थी तो तमिलनाडु के हैं। और दूसरे स्थान पर कौन है? तो दूसरे स्थान पर आपका पश्चिम बंगाल है। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। पश्चिम बंगाल आपका दूसरे स्थान पर था। तमिलनाडु की बात करें तो वर्तमान समय में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी हैं। कौन है? के पलानीस्वामी वर्तमान समय में यहाँ के सीएम हैं। राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित हैं। विधानसभा की यहाँ पर 235 सीटें हैं, लोकसभा की उनतालीस और राज्यसभा की 18 सीटें हैं। तो ये भी याद रखिएगा, राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? 18 और लोकसभा की कितनी सीटें हैं? उनतालीस सीटें लोकसभा की यहाँ पर हैं। यहाँ का प्रमुख फसल पर्व जो है या कटाई पर्व है पोंगल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जबकि ओणम केरल में है। दोनों ही बहुत पूछे जाते हैं। तो पोंगल यहाँ का फसल कटाई पर्व है। शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम है, जबकि मीनाक्षी मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर और कांचीपुरम का कैलाश मंदिर विश्व प्रसिद्ध मंदिर है। जल्लीकट्टू सांडों की लड़ाई के लिए प्रसिद्ध है, जबकि कंबाला नामक भैंसा दौड़ कर्नाटक में मनाया जाता है। तो ये कुछ पॉइंट्स आप तमिलनाडु से याद रखेंगे। अगला प्रश्न लेते हैं, डब्ल्यू एच ओ ने किसे वाइल्ड पोलियो मुक्त घोषित किया है? डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने किसे वाइल्ड पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है? तो अफ्रीका को वाइल्ड पोलियो मुक्त घोषित किया गया है। पोलियो की बात करें तो ये एक वायरस जनित बीमारी है जो दूषित जल से फैलती है। किससे फैलती है? तो ये दूषित जल से फैलती है, तो इसे आप याद रखिएगा किससे फैलती है? दूषित जल के सेवन से या टच में आने से ये बीमारी फैलती है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो इसकी स्थापना सेवेंथ अप्रैल 1948 को हुई थी। 7 अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। वर्तमान समय में इसके अध्यक्ष टेड्रोस अधानोम घेब्रेसियस हैं, जो इथियोपिया के हैं। कौन है? टेड्रोस, टेड्रोस लिख देता हूँ, टेड्रोस अधानोम घेब्रेयस हैं जो इथियोपिया के हैं। घेब्रेसियस ये आपके इथियोपिया के हैं। इथियोपिया में सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर है। कहाँ पर है सर्वाधिक शिशु मृत्यु? विश्व स्तर पर देखें तो इथियोपिया में ही सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर है और भारत में सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य मध्य प्रदेश था, इसीलिए भारत का इथियोपिया का दर्जा किसे दिया गया था? मध्य प्रदेश को दिया गया था। तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। वर्तमान अध्यक्ष टेड्रोस अधानोम है और इसका मुख्यालय जिनेवा शहर में स्थित है। तो इसका याद रखिएगा, आंसर कौन सा है? ए आंसर इसका सही है। अगला प्रश्न है, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों का पहला राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? A Sushri Sudhi Painuli, B Gayatri Prajapati, C Monika Kapil Mehta, D इनमें से कोई नहीं। तो ए ऑप्शन इसका सही है। गायत्री सॉरी सुश्री पैनुली को ये राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दिया गया है। एकलव्य मॉडल विश्वविद्यालयों की पहली नेट पुरस्कार ये विजेता हैं, इंपॉर्टेंट है। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय जो खोले गए थे उनकी ये पहली विजेता हैं राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार की। एन ए टी जो दिया गया है 47 शिक्षकों को दिया गया था, लेकिन ये एकलव्य विश्वविद्यालय या मॉडल विद्यालयों से पाने वाली पहली महिला है, इन्हें इम्पोर्टेंट है। गायत्री कुमार ने प्रजापति हटा दीजिए, गायत्री कुमार ब्रिटेन में भारत की उच्चायुक्त नियुक्त की गई हैं। मोनिका कपिल मेहता स्विट्जरलैंड में भारत की राजदूत नियुक्त की गई हैं। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, 29 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 29 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ए राष्ट्रीय खेल दिवस, बी परमाणु हथियार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोनों ही इसका आंसर सही है, राष्ट्रीय खेल दिवस और परमाणु हथियार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस दोनों दिवस ही 29 अगस्त को मनाए जाते हैं। राष्ट्र इसकी स्थापना परमाणु हथियार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2010 से मनाया जा रहा है, जबकि राष्ट्रीय खेल दिवस की शुरुआत 2012 से हुई थी। 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी के जन्म दिवस पर मनाया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। वर्तमान समय में केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू हैं। कौन है? किरण रिजिजू हैं, जिन्होंने खेल पुरस्कारों की धनराशि में परिवर्तन किया है। खेल पुरस्कारों की धनराशि में क्या किया है? परिवर्तन किया है। खेल की दृष्टि से सर्वोच्च पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है। कौन सा खेल का सर्वोच्च पुरस्कार है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसकी धनराशि साढ़े सात लाख से बढ़ाकर पच्चीस लाख कर दी गई है। कितनी कर दी गई? साढ़े सात लाख से बढ़ाकर पच्चीस लाख। अर्जुन पुरस्कार की धनराशि पाँच लाख से पंद्रह लाख। द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम की धनराशि पाँच लाख से पंद्रह लाख, जबकि ध्यानचंद पुरस्कार की धनराशि पाँच लाख से दस लाख कर दी गई है। फिर से सुन लीजिए, खेल रत्न पुरस्कार की धनराशि साढ़े सात से पच्चीस लाख, अर्जुन पुरस्कार की धनराशि पाँच लाख से पंद्रह लाख, द्रोणाचार्य पुरस्कार की धनराशि लाइफ टाइम जीवन के लिए पाँच लाख से पंद्रह लाख और ध्यानचंद पुरस्कार की धनराशि पाँच लाख से दस लाख रुपए कर दी गई है। तो राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को इसकी घोषणा केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने की है। इसे आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, सभी को नोट कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगला प्रश्न लेते हैं, टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले एकमात्र खिलाड़ी कौन बने हैं? A Dwayne Bravo, B M Muralitharan, C Sunil Narine, D Ishant Sharma. तो इसका ए आंसर सही है, ड्वेन ब्रावो। ये वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी में 500 विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। टी ट्वेंटी की बात करें तो इसकी शुरुआत 2007 में हुई थी। अगला प्रश्न लेते हैं, ये कहाँ के हैं? तो वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं ड्वेन ब्रावो, इन्हें याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न लेते हैं, भारत का इक्यानवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, फूल महोत्सव नहीं है, फिल्म महोत्सव किस शहर में आयोजित होगा? गोवा, दिल्ली, बेंगलोर, पुणे। तो ये भारत का इक्यावनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव I F F I film festival, international film festival of India, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव भारत का इक्यानवे क्रम का कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ए आंसर सही है, इसका आयोजन गोवा में किया जाएगा। कहाँ पर होगा? गोवा में किया जाएगा। 20 से 28 नवंबर के मध्य इसका आयोजन होगा। 20 से 28 नवंबर के मध्य ये आयोजन होगा। तो इम्पोर्टेंट है, इसे आप याद रखिएगा। गोवा की बात करें तो गोवा 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगालियों से स्वतंत्र हुआ और उन्नीस सौ सत्तासी में इसे पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। कब प्राप्त हुआ? तो उन्नीस सौ सत्तासी में इसे पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, जबकि 1961 में ये पुर्तगालियों से स्वतंत्र हुआ था। यहाँ पर विधानसभा की कुल 40 सीटें हैं। एकमात्र राज्य है जहाँ पर आर्टिकल 44 का प्रयोग हुआ है। समान सिविल संहिता, सबके लिए एक जैसा कानून, ये मात्र भारत का एक राज्य है जहाँ पर गोवा में ये नियम लागू है। लोकसभा की दो सीटें और राज्यसभा की एक सीट है यहाँ पर। यहाँ की प्रमुख नदियाँ मांडवी और जुआरी हैं। कौन सी हैं? मांडवी और जुआरी यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं। कौन है? प्रमोद सावंत यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो इतने पॉइंट्स याद रखिएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, 28 अगस्त को किस संस्थान ने स्वर्ण जयंती मनाई है? इंपॉर्टेंट है। ए पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो, बी राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका ए आंसर सही है, B P R N D इसको कहते हैं, bureau of police research and development. Police अनुसंधान एवं विकास बोर्ड ब्यूरो ने अपनी स्थापना का स्वर्ण जयंती मनाई है। इसकी स्थापना 28 अगस्त 1970 को हुई थी। कब हुई थी? 28 अगस्त 1970 को हुई थी। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की भी स्थापना 1970 में हुई थी, पर 28 अगस्त को नहीं थी, इसलिए इसके आंसर ए जाएगा पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो। इसने गोल्डन जुबली या स्वर्ण जयंती मनाई है। अब बात करते हैं जयंती की, तो सिल्वर जुबली कितने में होती है? तो सिल्वर जुबली का आयोजन 25 साल में, गोल्डन यानी स्वर्ण जयंती 50 साल, डायमंड या हीरक जयंती 75 साल और प्लेटिनम जुबली 100 साल में मनाई जाती है। फिर से सिल्वर 25 साल, गोल्डन 50 साल, डायमंड 75 साल और प्लेटिनम 100 साल में मनाई जाती है। इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना पुलिस अनुसंधान विकास ब्यूरो की स्थापना 1970 में हुई थी 28 अगस्त को, और वर्तमान में इसके महानिदेशक वी एस कौमुदी हैं। कौन है? वी एस कौमुदी इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो ये भी पॉइंट्स आप याद रखिएगा, महानिदेशक कौन है? वी एस कौमुदी हैं और इसने हाल ही में स्थापना की स्वर्ण जयंती मनाई है। अगला प्रश्न है, healthy body healthy mind fitness अभियान किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र। तो इसे दिल्ली ने शुरू किया है। Healthy fit body healthy mind अभियान। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल हैं, राज्यपाल अनिल बैजल हैं। कौन है? अनिल बैजल यहाँ के राज्यपाल हैं। अक्षरधाम मंदिर, कुतुब मीनार, इंडिया गेट प्रसिद्ध दर्शनीय स्थल हैं, इन्हें भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसका निधन हुआ जो सुप्रीम कोर्ट से संबंधित थे? किससे संबंधित थे? सुप्रीम कोर्ट से संबंधित थे। A R Lakshmanan, Purushottam Rai, Chadwick Boseman, Arnold Spielberg. तो इसका ए आंसर सही है, A R Lakshmanan supreme court में न्यायाधीश थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ये न्याय से संबंधित थे। उसके पश्चात अठारहवें विधि आयोग के अध्यक्ष चुने गए। किस क्रम के? अठारहवें विधि आयोग के अध्यक्ष भी रहे। इन्होंने प्रसिद्ध पुस्तकें the voice of justice, the voice of justice तथा द जज स्पीक्स बुक भी लिखी। तो कौन थे? ए आर लक्ष्मण थे, अठारहवें विधि आयोग के अध्यक्ष रहे। The voice of justice, the जज स्पीक्स नामक दो पुस्तकें लिखी। चैडविक बॉसमैन की बात करें तो ये प्रसिद्ध अभिनेता थे जिनका कैंसर से निधन हो गया। इंपॉर्टेंट है, जिनका किससे निधन हुआ है? कैंसर से निधन हो गया था, निधन हो गया है। और ये कोलोन कैंसर से पीड़ित थे। इन्हें ब्लैक पैंथर के नाम से भी जाना जाता था। ब्लैक पैंथर के नाम से प्रसिद्ध कैंसर बीमारी से जूझ रहे चैडविक बॉसमैन का भी निधन हो गया। पुरुषोत्तम राय प्रसिद्ध भारतीय एथलेटिक्स कोच थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। इन्हें 29 अगस्त को दिए जाने वाले द्रोणाचार्य पुरस्कार के लिए भी नामित किया गया था। अर्नोल्ड स्पीलबर्ग की बात करें तो इनका भी हाल ही में कल 29 अगस्त को निधन हो गया था। ये प्रसिद्ध कंप्यूटर डिजाइनर और इंजीनियर थे। इन्होंने मेन फ्रेम कंप्यूटर को डिजाइन किया था। किस कंप्यूटर को? तो जी ई दो 225 मेन फ्रेम कंप्यूटर इन्होंने डिजाइन किया था। अर्नोल्ड स्पीलबर्ग, पुरुषोत्तम राय प्रसिद्ध भारतीय एथलेटिक्स कोच थे, जिनका कल निधन हो गया था। इन्हें भी 29 अगस्त को दिए जाने वाले एथलीट द्रोणाचार्य पुरस्कार के लिए नामित किया गया था। चैडविक बॉसमैन प्रसिद्ध अभिनेता थे, जो ब्लैक पैंथर के नाम से जाने जाते थे। कैंसर बीमारी से इनका निधन हो गया। आर लक्ष्मणन सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश थे, जिनका निधन हो गया। तो ये चारों ही इम्पोर्टेंट हैं जो अगस्त महीने में निधन हुए हैं। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रतिष्ठा नामक प्रथम समुद्री एम्बुलेंस सेवा इंपॉर्टेंट है। प्रतीक्षा नामक प्रथम समुद्री एम्बुलेंस सेवा किस राज्य ने शुरू की है? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। तो इसे किसने शुरू किया है? तो इसे केरल राज्य ने शुरू किया है। केरल ने इसको शुरू किया है। केरल के तिरुअनंतपुरम जिले के विझिनजाम गांव में ये योजना शुरू की गई है। किस गांव में? विझिनजाम, तिरुअनंतपुरम केरल की राजधानी है त्रिवेंद्रम, उसी को तिरुअनंतपुरम कहा जाता है। इसके अलावा दो और एर्नाकुलम में प्रत्यक्षा और कोझिकोड में करुण्या नामक एम्बुलेंस भी शुरू की जाएंगी। तो इम्पोर्टेंट है। केरल के सीएम पिनराई विजयन हैं, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खां तथा राजधानी त्रिवेंद्रम है। यहाँ के सचिव विश्वास पटेल हैं। कौन है सचिव? तो विश्वास पटेल यहाँ के सचिव हैं, ये भी याद रखिएगा। केरल से, केरल के पॉइंट्स थे, इंपॉर्टेंट थे। तो ये केरल से आप इतनी चीज़ें याद रखिएगा। केरल को बेबी फ्रेंडली स्टेट का दर्जा डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ ने दिया था, तो ये इंपॉर्टेंट है। विश्व स्तर में बेबी फ्रेंडली राज्य का दर्जा भी किसे प्राप्त है? केरल को ही प्राप्त है। इसने हाल ही में कुछ समय पहले के फोन प्रोजेक्ट भी शुरू किया था। इसका मतलब है गरीबों के लिए मुफ्त इंटरनेट सेवा की शुरुआत भी इसने की थी केरल ने। केरल में ही साइलेंट वैली, शांत घाटी स्थित है। पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य यहाँ का प्रसिद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य है। भरतपुझा और पेरियार यहाँ की प्रसिद्ध नदियाँ हैं। यहाँ का फसल कटाई पर्व ओणम प्रसिद्ध है, आप उसे भी याद रखिएगा। केरल का, केरल की बात करें तो स्वास्थ्य, शिक्षा, समानता, सौहार्द में इसका प्रथम स्थान है राज्यों में। तो इतने पॉइंट्स केरल से। साक्षरता में भी इसका प्रथम स्थान है, इंपॉर्टेंट है। चुनौती प्रतियोगिता किस मंत्री ने शुरू की है? इंपॉर्टेंट है। तो इसे ए रविशंकर प्रसाद, हर्षवर्धन सिंह, निर्मला सीतारमन, पीयूष गोयल। तो इसे रविशंकर प्रसाद ने शुरू किया है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं। चुनौती प्रतियोगिता के तहत देश में शहरों के स्टार्टअप और सॉफ्टवेयर उत्पादों को बढ़ावा देना है, जिसके तहत 300 स्टार्टअप्स की पहचान की गई है। तो इम्पोर्टेंट है चुनौती प्रतियोगिता किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई? रविशंकर प्रसाद द्वारा शुरू की गई है। उद्देश्य क्या है? तो स्टार्टअप और सॉफ्टवेयर उत्पादों को बढ़ावा देना इसका प्रमुख उद्देश्य है, जिसके तहत 300 स्टार्टअप्स की पहचान की गई है। डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह स्वास्थ्य पृथ्वी भूगर्भ मंत्री हैं। निर्मला समन सीतारमन केंद्रीय वित्त मंत्री हैं। पीयूष गोयल के पास कौन सा मंत्रालय है, इसे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखें। अगला प्रश्न लेते हैं, भारत ने किस देश को सीमा क्षेत्र विकास के लिए पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर सहायता दी है? इंपॉर्टेंट है कि किसके साथ सीमा क्षेत्र विकास के लिए प्रत्येक वर्ष पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता दी जा रही है भारत की तरफ से। म्यांमार, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, तो ये म्यांमार को दिया जा रहा है। भारत के राजदूत सौरभ कुमार म्यांमार में राजदूत हैं। इसका उद्देश्य सीमा क्षेत्र विकास को बनाए रखना है, इसीलिए भारत ने पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर किसे दिया है? म्यांमार को दिया है। अगला प्रश्न है, वाई एस आर वेद्री लिफ्ट सिंचाई योजना किस राज्य ने शुरू की है? आंध्र प्रदेश, असम, मेघालय, तमिलनाडु, किस राज्य ने शुरू किया है इसे? तो इसे आंध्र प्रदेश राज्य ने इसे शुरू किया है। किस राज्य ने शुरू किया है? आंध्र प्रदेश ने इस योजना को शुरू किया है, जिसका उद्देश्य 28 गांवों को सिंचाई का पानी उपलब्ध कराना है। वर्तमान सीएम जगमोहन रेड्डी हैं। कौन है वर्तमान सीएम यहाँ के? जगमोहन रेड्डी हैं। असल आंध्र प्रदेश की बात करें तो जगमोहन रेड्डी यहाँ के वर्तमान सीएम हैं। यहाँ की राजधानी आंध्र प्रदेश की हैदराबाद है। अभी वर्तमान समय में हैदराबाद है, परंतु अमरावती में स्थापित की जा रही है। राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंद्रन है। विधानसभा की 175 सीटें, जबकि विधान परिषद की अट्ठावन सीटें हैं। यहाँ पर दो सदनीय विधानमंडल स्थापित है। लोकसभा की 11 और राज्यसभा की 25 सीटें हैं। ये भारत का पहला राज्य था जो भाषा के आधार पर अलग हुआ था और इसका गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था। कब हुआ? 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ। भाषा के आधार पर गठित होने वाला एकमात्र राज्य था। यहाँ का सबसे बड़ा नगर विशाखापत्तनम है। राज्य नृत्य कुचिपुड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। हुसैन सागर झील, तिरुपति मंदिर, सालार जंग संग्रहालय, चार मीनार, गोलकुंडा का किला प्रसिद्ध पर्यटन स्थल हैं।
राज्य नृत्य कुचिपुड़ी है और ये भारत का एकमात्र तीन राजधानियों वाला राज्य भी है। कार्यपालिका राजधानी विशाखापत्तनम, विधानसभा अमरावती, हाई कोर्ट कुरनूल में स्थापित है। तो कुरनूल, अमरावती और विशाखापत्तनम यहाँ की तीन राजधानियाँ हैं। भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसकी तीन राजधानियाँ हैं। तो इतने पॉइंट्स आप यहाँ से याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश से राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंद्रन हैं और मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, दोस्तों को शेयर करिए, नोट करना ना भूलिए और इसको आप पीडीएफ डिस्क्रिप्शन लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं।